नमस्कार दोस्तों, Atulya Academy के चैनल पर हम पुनः आपका स्वागत करते हैं। और पिछले वीडियो में जो हम लोग समझे थे देशांतर रेखाओं के बारे में, उनकी स्थिति के बारे में, आज हम उन्हीं स्थितियों को मानचित्र पर समझने का प्रयास करेंगे और विश्व के मानचित्र पर अक्षांश और देशांतर दोनों की स्थितियों को एक साथ जो मुख्य मुख्य अक्षांश रेखाएं हैं, मुख्य देशांतर रेखा है, उनकी सही लोकेशन को कौन-कौन से देशों से कौन स्थितियां बनती हैं, उसको हम लोग आज जानेंगे। जैसे यहाँ पर सबसे पहले मानचित्र की चर्चा होती है तो हम लोग भारत के रहने वाले हैं। हम सामान्य रूप से भारत का अध्ययन भारत के भूगोल के रूप में करते हैं। उस तरह से सामान्य अध्ययन में ही समस्त विश्व का भी हम इसी रूप में अध्ययन करते हैं। यानी जिन बातों का अध्ययन हम भारत के संदर्भ में करते हैं उन सभी बातों का अध्ययन विश्व के संदर्भ में भी करते हैं। तो हमें जरूरत होती है विश्व के मानचित्र को समझने के लिए और विश्व के मानचित्र में भारत की स्थिति को जानने के लिए। तो आज हम लोग विश्व के मैप को समझेंगे और विश्व के मानचित्र पर सामान्य अक्षांश रेखाएं कौन-कौन सी हैं और सामान्य मुख्य देशांतर रेखाएं। यहाँ पर हम लोग देखते हैं जो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र है विश्व पर, विश्व के मानचित्र पर, यानी यूएसए का उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, वहां से हम लोग इसे समझने का प्रयास करते हैं। और यहाँ सबसे पहले देखते हैं अलास्का। अलास्का यूएसए के उत्तर पश्चिम में है और इसके नीचे की ओर आगे बढ़ते हैं तो अलास्का के पूर्व में कनाडा है। कनाडा के दक्षिणी क्षेत्र में स्थिति देखते हैं तो यहाँ पर है संयुक्त राज्य अमेरिका। और इसके बाद कनाडा का उत्तरी छोर देख, देखने का प्रयास करते हैं। कनाडा के उत्तरी पूर्वी भाग पर इस प्रकार से छोटे-छोटे मोड़ की स्थितियां बनती हैं। इनको थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं, क्योंकि आगे इन सभी बातों की जानकारी की आपको ज़रूरत पड़ेगी। और यहाँ पर कनाडा का यह पूर्वी छोर है, यहाँ पर हडसन की खाड़ी है और पूर्वी छोर पर एक छोटा सा यहाँ पे मोड़ आप देखते हैं जहाँ पर फंडी की खाड़ी स्थित है। और यहाँ यूएसए के दक्षिणी भाग में मैक्सिको की स्थिति को थोड़ा सा जानने का प्रयास करेंगे। मैक्सिको की खाड़ी के उत्तरी भाग में देखते हैं आपका, जहाँ पर फ्लोरिडा प्रायद्वीप है। फ्लोरिडा प्रायद्वीप के उत्तर पूरब का अमेरिकी क्षेत्र। यहाँ पर सामान्य जानकारी प्राप्त करते हैं सिर्फ आकृति के बारे में। विश्व के मानचित्र में मैक्सिको यानी मध्य अमेरिका के देश जो छोटे मोटे हैं उनके दक्षिण में स्थित जो आपका महाद्वीप है, जिसे हम दक्षिण अमेरिका महाद्वीप कहते हैं। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप जो छोटे मोटे मोड़ के रूप में उत्तर से दक्षिण दिशा में फैला हुआ है। अब यह महाद्वीप देखा जाए तो इसमें ब्राज़ील सबसे बड़ा देश है और इसमें कुछ मुख्य अक्षांश रेखाएं हैं। यहाँ पर आपका अलास्का के पश्चिमी क्षेत्र जो है, जहाँ बेरिंग जलसंधि मानी जाती है और बेरिंग जलसंधि के पास ही आपका साइबेरिया का भी क्षेत्र है। साइबेरिया के क्षेत्र में यहाँ पर देखते हैं, जिसे हम कमचटका प्रायद्वीप कहते हैं नीचे की ओर, और यह साइबेरिया का उत्तरी हिस्सा। यहाँ पर अगर हम देशांतरीय स्थिति को देखें, मुख्य देशांतर रेखा की स्थिति जो जीरो डिग्री मानक देशांतर रेखा के ठीक पीछे होती है, यहां से होकर गुजरती है। आर्कटिक महासागर यहां पर है और आर्कटिक महासागर से होकर के 180 डिग्री देशांतर रेखा। यहां पर आप सीधा इसकी स्थिति देख रहे हैं जो उत्तर से दक्षिण दिशा में आ रही है, तो इसकी स्थिति साइबेरिया के पूर्वी भाग पर बन रही है। अगर इसे हम सीधे खींचें तो साइबेरिया का कुछ भाग 180 डिग्री देशांतर के पूर्व में यानी पश्चिमी गोलार्ध में चला जाएगा। तो यहां पर समय बदल जाएगा। आप जानते हैं 180 डिग्री देशांतर को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं, क्योंकि यहां से इसे पार करने पर चाहे पूर्वी गोलार्ध से पश्चिमी गोलार्ध में जाएं या चाहे पश्चिमी गोलार्ध से पूर्वी गोलार्ध में जाएं, तिथियां और दिन बदल जाते हैं। तो एक ही देश के दो स्थल जो आपस में जुड़े हैं उसमें समय में और तिथि में दिन में अंतर ना आए, इस, इसके संशोधन के लिए यहां पर इसे हम मोड़ देते हैं सागरी क्षेत्र की ओर। मोड़कर हम इसे बेरिंग जलसंधि की ओर पहुंचाते हैं। यहां पर आपकी बेरिंग जलसंधि है और यहां पर पुनः इसके सीध में दक्षिण की ओर नहीं ले आ सकते हैं, क्योंकि यहां पर एल्यूशियन द्वीप समूह आपका मौजूद है। एल्यूशियन द्वीप समूह आपका संयुक्त राज्य अमेरिका का है। इसके समय को बटने से बचाने के लिए, क्योंकि हम जानते हैं 180 डिग्री देशांतर रेखा अगर आगे सीधा बढ़ा देंगे तो एल्यूशियन द्वीप का कुछ क्षेत्र इसके दूसरी तरफ चला जाएगा और तिथि और समय दिन का अंतर हो जाएगा। इसे बचाने के लिए पुनः हम इसे फिर से मोड़ करके दिशा इसकी बदलते हैं और एल्यूशियन द्वीप द्वीप समूह का समय बटने से बच जाता है। और इसके बाद इसे सीधा प्रशांत महासागर से होकर आगे बढ़ाते हैं। रास्ते में आप देखते हैं कि फिजी द्वीप समूह का क्षेत्र इसके मार्ग में आता है। वहां का समय बचने से, बटने से बचाने के लिए हमें पुनः इसे यहां मोड़ना पड़ता है। इस प्रकार से हम देखते हैं 180 डिग्री देशांतर रेखा की स्थिति। तो यहां पर उत्तर से दक्षिण दिशा में परीक्षा में पूछा जाता है कि विश्व की अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा यानी 180 डिग्री देशांतर को कितनी बार मोड़ा गया है, तो आप एक बार देख सकते हैं कि साइबेरिया को बचाने के लिए यहां पर पहली बार मोड़ा गया, दूसरी बार एल्यूशियन द्वीप समूह के समय को बटने से बचाने के लिए इसे मोड़ा गया और तीसरी बार फिजी द्वीप समूह के समय को बटने से बचाने के लिए इसे यहां तीसरी बार मोड़ा जाता है। यह स्थिति आपकी बनती है 180 डिग्री देशांतर रेखा की। या आपसे पूछा जाए परीक्षा में कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा यानी 180 डिग्री देशांतर किस जलसंधि से होकर गुजरती है, तो आपका उत्तर होगा बेरिंग जलसंधि। बेरिंग जलसंधि आप जानते हैं जो अलास्का और साइबेरिया के मध्य में है और यहां पर आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर को यह आपस में जोड़ने का काम करती है। सागरों में किसे जोड़ती है? उत्तर में आर्कटिक महासागर का दक्षिणी भाग यहां पर चुकची सागर कहलाता है, यानी चुकची सागर को दक्षिण में बेरिंग सागर से यह जलसंधि आपस में जोड़ती है। इस स्थिति को जानने के बाद हम इसे जानकर यह पता लगाते हैं कि तिथि रेखा पर जो तिथियां बदलती हैं अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के माध्यम से, उसका क्या प्रभाव पड़ता है। जैसे हम यहां पर देखते हैं कि 180 डिग्री देशांतर के दाहिनी ओर यानी अमेरिका की ओर अगर मंगलवार है तो एशिया की तरफ आपका बुधवार होगा। आप जानते हैं कि जब आप अमेरिका से एशिया की तरफ आते हैं तब इस इस तिथि रेखा को पार करने पर आप अगर मंगलवार को पार करते हैं तो यहाँ पर बुधवार होता है, और अगर बुधवार को पार करके पूर्व में जाते हैं यानी पश्चिमी गोलार्ध में, तो आपका उधर एक दिन कम यानी मंगलवार की स्थिति रहती है।
तिथि रेखा यानी 180 डिग्री देशांतर देखा जाए, अगर कहा जाए किन किन महासागरों से गुजरती है तो आप यहाँ देख रहे हैं आर्कटिक महासागर और प्रशांत महासागर, और इनकी दक्षिण में स्थिति अंटार्कटिका महाद्वीप पर बनती है, यानी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा अंटार्कटिका महाद्वीप पर दक्षिण में उससे होकर के गुजरती है दक्षिणी ध्रुव तक। इसके बाद उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के उत्तर पूरब में हम देखते हैं कनाडा का एक द्वीप है। इस द्वीप का नाम है बैफिन द्वीप और इसके पूर्व में ग्रीनलैंड की स्थिति बनती है। ग्रीनलैंड के दक्षिण पूर्व में आपका आइसलैंड की स्थिति है। देखा जाए यहाँ पर तो इसकी देशांतर रेखा और अक्षांश रेखा की स्थिति के माध्यम से ही हम इसे समझेंगे। तो यहाँ पर जीरो डिग्री अक्षांश रेखा को समझ लेते हैं। यूरोप महाद्वीप का पश्चिमी क्षेत्र, जहाँ पर पुर्तगाल और स्पेन का क्षेत्र है, इसके भाग को देखते हैं तो यहाँ पर <clears throat> आगे बढ़ते हैं। इटली एक छोटा सा देश, और इसके बाद आपका यूरोप का यूनान का क्षेत्र जिसे वर्तमान में ग्रीस कहते हैं, इसके पास में एशिया का देश टर्की, और इसके आगे बढ़ते हैं भूमध्य सागर के किनारे वाले हिस्से को हम लोग जानने का प्रयास कर रहे हैं। आगे बढ़ा करके इसे दक्षिण में आगे बढ़ते हैं तो अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिणी क्षेत्र जो विषुवत रेखा के आसपास बनता है वहाँ पर हम लोग पहुँच जाते हैं।
यहाँ पर थोड़ा सा विषुवत रेखा पर उभार है पश्चिम की ओर। अफ्रीका महाद्वीप के बाद यहाँ अफ्रीका का पूर्वी देश एक है सोमालिया। सोमालिया के दक्षिणी भाग से होकर विषुवत रेखा गुजरती है। विषुवत रेखा को यहाँ आगे बढ़ा देते हैं और यहाँ <clears throat> अफ्रीका के उत्तरी पूर्वी छोर पर एक लंबी रेखा में एक सकरा सागर स्थित है, इसे लाल सागर कहते हैं। और इसके लाल सागर के तट से, पूर्वी तट से जुड़ा हुआ देश है सऊदी अरब। यहाँ पर दूसरी स्थिति आप लोग देख सकते हैं, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा की स्थिति देख सकते हैं। आगे हमारा देश भारत की स्थिति बनती है। भारत के दक्षिण पूर्व में आपका <clears throat> बंगाल की खाड़ी है और इसके बाद एशिया का दक्षिणी पूर्वी भाग दक्षिण पूर्व एशिया के नाम से आगे जो जाना जाता है। आगे का क्षेत्र मलाया प्रायद्वीप के नाम से जाना जाता है और इसके आगे का हिस्सा दक्षिण पूर्व एशियाई भूभाग। यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रायद्वीप के रूप में एक स्थिति जो बन रही है, यह उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया। और इसके बाद आपका एशिया का उत्तरी पूर्वी छोर आ जाता है। एशिया का उत्तरी पूर्वी छोर, और जहाँ पर इस तरह के मोड़ बने हुए हैं और उसके उत्तर पूर्वी छोर में कमचटका प्रायद्वीप की स्थिति भी बनती है।
यूरोप में पुर्तगाल, स्पेन के आसपास का क्षेत्र और इसके बाद यहाँ पर एक उभरा हुआ क्षेत्र जो फ्रांस का क्षेत्र है, इसको समझेंगे। और यहाँ का हिस्सा आपका श्वेत सागर का हिस्सा माना जाता है। यह आपका देखा जाए तो एक प्रकार से साइबेरिया के पूर्वी छोर में से हो करके यह आपकी रेखा इस प्रकार से गुजरती है। आगे यहाँ पर ओब की खाड़ी और साइबेरिया का उत्तरी पूर्वी भाग। और इस तरह से जैसे हम विश्व की स्थिति को समझ लेते हैं तो इन्हीं पर अन्य स्थितियों को, जैसे छोटे मोटे द्वीप हैं आपका श्रीलंका, मेडागास्कर, और यहाँ पर इंडोनेशिया का क्षेत्र, सुमात्रा, बोर्नियो और ये सुलावेसी द्वीप, और यहाँ पर आपका द्वीपीय क्षेत्र के रूप में फिनलैंड। और यहाँ पर आपकी ताइवान की स्थिति बन जाएगी। एशिया के पूर्वी भाग में जापान, आप जानते हैं कि जापान एक समृद्धशाली देश है जिसके चार बड़े-बड़े द्वीप हैं। सबसे बड़ा हांसू द्वीप, उसके बाद होक्काइडो द्वीप, इसके बाद क्यूशू और शिकोकू।
यह स्थिति हम लोग समझते हैं और इसके बाद देखने का प्रयास करते हैं कि मकर रेखा किस क्षेत्र से होकर गुजरती है। मकर रेखा की स्थिति दक्षिण अमेरिका में बनती है और वह अफ्रीका देश से होकर के गुजरती है। यहाँ पर थोड़ा सा इसकी स्थिति थोड़ा और उत्तर की तरफ होती है, यहाँ इसको संशोधित कर लेते हैं। यहाँ पर आपका पापुआ न्यूगिनी का क्षेत्र, पापुआ न्यूगिनी के दक्षिण में जहाँ पर आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की स्थिति इस प्रकार बनती है। इस प्रकार सामान्य स्थिति में हम लोग इसे जानने का प्रयास कर रहे हैं कि विश्व के मानचित्र की रूपरेखा क्या होती है और इसमें सामान्य स्थितियाँ किन-किन देशों की किन-किन अक्षांश रेखाओं पर बनती हैं। ये आपका ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन और इसके पश्चिम का क्षेत्र आयरलैंड का बनता है। इस समय हम लोग सामान्य लोकेशन को समझ रहे हैं कि अक्षांश स्थितियां जो अक्षांश रेखाओं की हैं, जीरो डिग्री अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश की स्थिति। और यहाँ पर यह जो स्थिति आप देख रहे हैं मुख्य अक्षांश रेखा, या इधर समझ सकते हैं साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा यानी उत्तरी अक्षांश वृत्त की सामान्य स्थिति जो बन रही है इसके बारे में। मित्रों, इन सब बातों को जब हम सामान्य विश्व के मानचित्र को समझ लेते हैं कि अक्षांश स्थिति, अक्षांशीय स्थिति जीरो डिग्री, कर्क रेखा, मकर रेखा और आर्कटिक वृत्त, तो इन अक्षांश रेखाओं के माध्यम से अब इसकी मुख्य देशांतर रेखा की स्थिति जो जीरो डिग्री देशांतर कही जाती है वह कैसे बनती है। देखा जाए तो यह उत्तर से दक्षिण दिशा में इस प्रकार से बनती है। इसको हम जीरो डिग्री देशांतर रेखा कहते हैं। यहाँ पर सिर्फ हम लोगों ने सामान्य स्थिति को प्रदर्शित करने का प्रयास किया है। यहाँ पर इसमें सिर्फ इतना ही समझें कि साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा उत्तरी अमेरिका, यूरोप और एशिया के साइबेरिया वाले हिस्से से होकर गुजरती है। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा मध्य अमेरिका यानी मैक्सिको, उत्तरी अफ्रीका, पश्चिमी एशिया, दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्वी एशिया से होकर और पूर्वी एशिया के देश चीन से होकर गुजरती है। और ताइवान सबसे पूर्वी छोर पर इसमें स्थित है। और इसके बाद जीरो डिग्री अक्षांश रेखा यानी जिसे हम विषुवत रेखा कहते हैं, यह दक्षिण अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका के उत्तरी भाग से और अफ्रीका के मध्यवर्ती भाग से और दक्षिण पूर्वी एशिया से होकर गुजरती है। दक्षिण में साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, यह आपका दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी भाग से, अफ्रीका के दक्षिणी भाग से और ऑस्ट्रेलिया से होकर गुजरती है। यहाँ पर हम लोग इतना ही जानने का प्रयास करेंगे। अब नए इसके वीडियो में हम लोग इन्हीं स्थितियों को विस्तृत रूप से समझने का प्रयास करेंगे। अब इसको आप लोग ध्यान से अध्ययन करिएगा। अध्ययन करने के बाद इसमें जो भी आपको कठिनाई महसूस हो आप कमेंट में लिखिएगा। अगले वीडियो में उन सब आपके प्रश्न को हम देखते हुए उसके उत्तर को समाहित करते हुए अगला वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए हम धन्यवाद।